इन्वर्टेड फनल लगाया गया है। लाइट चली गई थी तो वीडियो कट हो गया है। कंटिन्यू कर रहे हैं बात को। एक चाइना डिश ली है, इसमें जो है क्या लिया गया है, अमोनियम क्लोराइड लिया गया है और एक इन्वर्टेड फनल रखा गया है, उसके ऊपर उल्टा फनल रखा गया है और इन्वर्टेड फनल के टिप में कॉटन प्लग लगाया गया है, ठीक है। और ये बर्नर से हीट किया गया है अमोनियम क्लोराइड को, इसको हम ट्रिपॉड स्टैंड कहते हैं। तो होगा क्या, <coughs> सॉरी, <coughs> इसको जब हीट करते हैं तो यह टर्न हो जाता है, सीधे चेंज हो जाता है, किसमें, गैसियस फेज में चेंज हो जाता है। इन्वर्टेड फनल के इन साइड में, अंदर साइड में आप ये गैस देख रहे हैं, गैस के मॉलिक्यूल देख रहे हैं, किसके हैं ये, अमोनियम क्लोराइड के, ठीक है। तो आपने देखा इस एक्टिविटी में सॉलिड अमोनियम क्लोराइड को जब हम हीट करते हैं तो ये बगैर लिक्विड में कन्वर्ट हुए सीधे गैसियस फेज में आ जाता है। अब इसको हम ठंडा कर देंगे, जैसे ये जो गैस के पार्टिकल्स हैं इनको ठंडा कर देंगे, इसको आ, हटाकर, तो हम देखते हैं कि सॉलिड अमोनियम क्लोराइड वापस बन जाता है। तो आपने यहाँ पर नोटिस किया कि अमोनियम क्लोराइड जो है हीट करने पर क्या हो रहा है, डायरेक्टली कन्वर्ट हो जा रहा है गैसियस फेज में। तो वही चीज़ यहाँ पर आ, कुछ एग्जांपल्स और दे रखे हैं, जैसे नेप्थलीन बॉल, कपूर आपके घरों में होता होगा, नेप्थलीन बॉल जो कपड़ों में डालते हैं। Naphthalene ball disappear with the time without leaving behind any residue. आपने कपूर की गोलियां देखी होंगी अपने घर में, है ना। तो कपूर की जो नेप्थलीन बॉल कपड़ों के बीच में रखी जाती है ताकि कपड़े को कीड़ा ना काट सके। तो आप देखते हैं कुछ समय के बाद नेप्थलीन बॉल गायब हो जाती है, कहाँ चली गई ये, है ना। एक्चुअली ये भी सबलाइम हो गई, गैसियस फेज में आकर एनवायरनमेंट में स्केप हो गई। तो ये एक एक्टिविटी है, जैसे यहाँ पर समझाया गया है आपको state of matter triangle, states of matter triangle, triangle की मदद से हम इसको समझ सकते हैं। देखो सॉलिड है, सॉलिड को सॉलिड जो है सब्लिमेशन शो करता है, कुछ सॉलिड है ना सब्लिमेशन होके क्या दिखाता है, गैसियस फेज में आ जाता है। गैस को ठंडा करते हो तो लिक्विड अवस्था में आता है, और लिक्विड को फिर हीट करते हो, सॉलिड को हीट करते हो, देखो ये ट्रायंगल इस ढंग से है। सॉलिड को अगर आप हीट करते हो तो मेल्ट हो जाता है, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। और दूसरा, इसको लिक्विड को बॉईल करते हो तो ये गैसियस फ़ेज़ में आ जाता है। गैस को ठंडा करते हो तो वापस सॉलिड में आ जाता है। एक ट्रायंगल बना रहा है। वैसे ही सब्लिमेशन को समझने के लिए सॉलिड को हीट करेंगे आप तो ये डायरेक्ट कन्वर्ट हो जाएगा गैस में और गैस को फिर ठंडा करेंगे तो वापस क्या बन जाता है? सॉलिड बन जाता है, वापस सॉलिड बन जाता है, ठीक है? तो अब हम समझते हैं effect of change of pressure. अभी तक हमने हीट के बारे में समझा, हीट अगर पदार्थ को हीट प्रोवाइड करते हैं तो वो अपनी अवस्था को बदल देता है। अब हम समझते हैं effect of change of pressure. Pressure के बदलने से क्या प्रभाव पड़ता है। The physical state of matter can also be change by changing pressure. Physical अवस्था जो है पदार्थ की भी बदली जा सकती है बच्चों, चेंज प्रेशर को चेंज करके, प्रेशर के मान में बदलाव लाके, या दूसरे शब्दों में physical state of matter can also be change by increasing the pressure और डिक्रीजिंग the pressure. Pressure को बड़ा घटाकर इसकी अवस्थाओं को हम बदल सकते हैं। For example, gas can be change into liquid by increasing pressure and lowering temperature. अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल दे रखा है, gas can be liquefied applying pressure and lowering the temperature. Gas को हम लिक्विड अवस्था में ला सकते हैं, लिक्विड फेज में ला सकते हैं। यहाँ पर एक एक्टिविटी दे रखी है, मैं वैसे समझा दूँ आपको। कोई गैस ले रखी है इसमें और एक सिलेंडर है, सिलेंडर के अंदर गैस ले रखी है और ये जो चीज़ दिख रही है आपको पिस्टन है, ये पिस्टन को पुश कर रहे हैं, नीचे को पुश कर रहे हैं। तो होगा क्या, आप देख रहे हैं गैस के पार्टिकल काफ़ी काफ़ी दूर होते हैं। जैसे पिस्टन को पुश करेंगे नीचे की ओर, लिखा है कंप्रेस एंड कूल, ठंडा भी करेंगे, टेम्परेचर लोअर करेंगे और कंप्रेस करेंगे, दबाव डालेंगे, किसकी मदद से, पिस्टन की मदद से। तो गैस मॉलिक्यूल क्या होंगे, क्लोज आएँगे, दबाव के कारण एक दूसरे के क्लोज आएँगे, दिखाया गया है क्लोज आए हैं, है ना, गैस पार्टिकल गेट क्लोजर। तो उसके बाद और कंप्रेस करेंगे और इसको पुश करेंगे नीचे को सिलेंडर में, है ना, पिस्टन की मदद से, और ठंडा टेम्परेचर कम रखेंगे तो गैस पार्टिकल और क्लोज आ जाते हैं। इतने क्लोज आ जाते हैं कि इनके बीच में अट्रैक्टिव फोर्स जनरेट हो जाता है, मतलब एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल को अपने और खींचना प्रारंभ करता है, अट्रैक्टिव फोर्स जनरेट हो जाता है और गैस जो है लिक्विड स्टेट में आ जाती है। क्या समझ में आया इस एक्टिविटी से? इस एक्टिविटी से आपकी समझ में ये आया कि गैस को हम लिक्विफाई कर सकते हैं। कैसे? By increasing pressure and lowering temperature. Pressure increase करके और टेम्परेचर को कम करके gas can be liquefy, gas को हम लिक्विफाई कर सकते हैं। आप देखते हैं बहुत सारी गैसें हैं जिनको हम लिक्विड स्टेट में लाते हैं और उसका उपयोग हम करते हैं। जैसे कि आपने देखा है कि आपके घरों में एलपीजी सिलेंडर है। एलपीजी सिलेंडर क्या है? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, उसका फुल फॉर्म है एलपीजी का लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। आप देखते हो उसको भी प्रेशर इंक्रीज करके और टेम्परेचर लोअर करके उसको लिक्विड लिक्विड स्टेट में लाया गया है, उसके बाद सिलेंडर में फिल किया गया है है ना। ऐसे ही अन्य गैसें भी हैं। Ammonia gas can be liquefied by applying high pressure and lowering temperature. Solid carbon dioxide is stored under high pressure. Solid carbon dioxide को हम हाई प्रेशर में स्टोर कर सकते हैं, है ना। The conversion of solid carbon dioxide into carbon dioxide gas is change of state from solid to gas. इस अवस्था में सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को सॉलिड अवस्था से गैस अवस्था में ले आ रहे हैं आप, which is caused by decreasing decrease the pressure and higher atmospheric pressure. इस ढंग से solid carbon dioxide is white solid called dry ice. इसको हम ड्राई आइस भी कहते हैं। सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड का दूसरा नाम ड्राई आइस भी है। Solid carbon dioxide is extremely cold substance, बहुत ठंडा पदार्थ है ये। It is used in deep freeze food and to keep the ice cream cold. बहुत ठंडा है तो डीप फ्रीजिंग की जहाँ हमें ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पर हम इसका उपयोग करते हैं। ये तो आपने जाना कि पदार्थ, कुछ पदार्थ ऐसे हैं जिनको प्रेशर अप्लाई करने पर हम उसकी स्टेट को चेंज कर सकते हैं। उसमें आपने देखा कि गैसों को हम लिक्विफाई कर सकते हैं। अलग-अलग गैसों का को हम अलग-अलग प्रेशर पर, अलग-अलग टेम्परेचर पर लिक्विफाई कर सकते हैं, लिक्वि लिक्विड स्टेट में ला सकते हैं। जैसे ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन गैस है उसको लिक्विफाई लिक्वि लिक्विड अवस्था में ला सकते हैं by increasing pressure and lowering the temperature. आजकल आप देख रहे होंगे कोरोना काल में ऑक्सीजन की कमी हो रही है देश में, तो ऑक्सीजन जो बनाई जाती है, है ना, इसी ढंग से लिक्विड स्टेट में लाकर उसको सिलेंडर में फिल किया जाता है, जिससे कि पेशेंट की मदद की जाती है। वैसे कार्बन डाइऑक्साइड को भी अलग एटमॉस्फेरिक प्रेशर में और टेम्परेचर कम करके हम लिक्विफाई कर सकते हैं। सभी गैसों को हम लिक्विफाई कर सकते हैं by applying pressure and temperature. तो ये तो आज की बातें हुई। अगले वीडियो में हम समझेंगे इवेपोरेशन। आज दो वीडियो बन पाए हैं, इसलिए कि थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी, लाइट चली गई थी, तो इसलिए मैंने दूसरा वीडियो यहाँ पर बनाया है। आप इसको देखें। Thank you.